सद्द सार राक्षस राक्खस रक्षा सब्द आपने सुना होगा चُन्कि पाली के अंदर शेवड नहीं होता और रक्षा में जो शेव Felix वो आधे कैर और शेशे बना वह है पाली के अंदर ये छेवड यानि छत्री वाला जो शेवड ये नहीं मिलता इसलिए उसको पाली में रखा है और पाली से बाद में जब मौडिफाइट किया बाद में भासा बनी और इसको मौडिफाइट किया गया संस्कारित किया गया तो इसको रक्षा बोला गया जब 6 शब्द बना दिया गया तो रक्षा करना का मतलब होता है रक्षा और सुरक्षित का मतलब होता है सुरक्षा का मतलब हो गया यहां सुरक्षा तो रक्षा का मतलब है रक्षा और सुरक्षा का मतलब है सुरक्षा उसी से जो लोग सुरक्षा करते थे और जो रक्षा करते थे उनको बोलते थे राक्ष यानि रक्षा करने वाले को राक्षस बोलते थे और पाली में उसको बोलते थे राक्षस, राक्षस से बोलते थे, इसलिए यहां के जो लोग थे, भारत के लोग थे, वो रक्षा करने वाले लोग थे, इसलिए उनको रक्षा करने वाला बोला गया, या राक्षस बोला गया, या उनको राखक्स बोला गया क्योंकि वो रक्षा करते थे सुरक्षित अंकरते थे यह पाली में भी आता है कि सभी बुराईयों से हमें सुरक्षित किया जाए धन्यवाद क्योंकि एच लिए भी आता है